और आप सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना भी मिलती रहे। कुछ कमेंट्स पे हम वीडियो बनाएंगे और आज मैं ले रहा हूँ जो यहाँ पे किल्लोल कुमार कनेरिया साहब ने पूछा है, can you comment on Mold Tech Technologies Limited. तो मोल्ड टेक टेक्नोलॉजीज़ के बारे में मैंने, ये मेरे नज़र में नहीं था। जनरली हम लोग कुछ जो चर्चित कंपनियां होती हैं जिन पे ज़्यादा ट्रेड होता है या हॉट होती हैं उन्हीं पे नज़र रखते हैं, लेकिन कुछ ऐसी कंपनियां भी होती हैं जो छोटी होती हैं लेकिन अच्छी होती हैं। तो एक उन्हीं में से एक कंपनी है मोल्ड टेक टेक्नोलॉजीज़। बेसिकली ये एक जो मोल्ड टेक पैकेजिंग कंपनी है, वो अलग-अलग कई इंडस्ट्रीज़ को पैकेजिंग के माध्यम से वो अपने प्रोडक्ट्स या अपना बिजनेस करती है। तो उसी की एक छोटी कंपनी है मोल्ड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, जिन्होंने अलग से लिस्ट किया हुआ है और आज हम उसी पे बात करेंगे। तो क्या करती है, सिविल इंजीनियरिंग में है, जैसे कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड अगर कोई पूरा स्ट्रक्चर खड़ा करना हो या इंडस्ट्री, और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जैसे कि यहाँ पे फ्लाइट्स, कार्स, बसों के जो कलपुर्जे वगैरह आज पूरा कंपोनेंट्स है उसको फिट करना होगा, तो इंजीनियरिंग से रिलेटेड जितने भी सारी चीज़ें होती हैं सुविधाएं वो प्रदान करती हैं। तो बेसिकली जो आ, मैं कहना चाह रहा हूँ आप समझ गए होंगे कंपनी क्या करती है। और बहुत सारा इनका यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, बहुत सारी चीज़ें करती हैं। मिशन, स्ट्रेटजी, आईटी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड भी कंपनी है। और तो बढ़ते इनके फंडामेंटल की तरफ। मोल्ड टेक टेक्नोलॉजीज़ लिमिटेड आज, यानी आज तो मार्केट बंद है, शनिवार है, कल जो ये ट्रेड हुआ चौवन रुपये के भाव पे, और इसका जो साल का लो था अड़तीस रुपये, हाई था सिक्सटी थ्री और वर्तमान चौवन रुपये है। और यहाँ पे अगर हम रिटर्न देख लेते हैं क्विक, तो सिक्स मंथ में यहाँ पे चौबीस परसेंट यानी पच्चीस परसेंट के आसपास के रिटर्न है, एक शानदार रिटर्न है सिक्स मंथ में। और वन ईयर में भी इतने ही रिटर्न है, चौबीस परसेंट के आसपास। तो चलिए, नॉट बैड. एक छोटी कंपनी है 150 करोड़ की, 150 करोड़ की माइक्रो कैप, और फेस वैल्यू दो की है, और पी रेशियो है 12.47, अर्निंग पर शेयर है 4.28, प्राइस टू बुक है 2.98, डिलीवरी शानदार है 69 यानी 70 परसेंट के आसपास, और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है। <clears throat> हम यहाँ पे देख रहे हैं इनके मार्च 18 से मार्च उन्नीस यानी ईयर ऑन ईयर, तो नेट सेल्स में जहां मार्च 18 में थी 18 करोड़ के आसपास, वहीं हो गई 24 यानी कि 34 परसेंट के आसपास की अपसाइड है। और नेट प्रॉफिट में अगर हम देखते हैं तो नेट प्रॉफिट जहां इनकी मात्र 77 लाख के आसपास थी मार्च 18 में, वहीं हो गई तीन करोड़ तिरसठ लाख की मार्च 19 में।
तो यहाँ पे सीधे इनका मुनाफा हो गया सब कुछ लेने देने के बाद नेट प्रॉफिट में तीन सौ तीन सौ उनहत्तर परसेंट ज़बरदस्त मुनाफा हुआ है और मार्जिन में भी यहाँ पे इनको twenty one point five one percent की अपसाइड है, ज़बरदस्त। और अगर हम क्वार्टर के कंपेयर करते हैं तो जहाँ दिसंबर 18 से मार्च 19 के Q4 के रिजल्ट्स हम देख रहे हैं तो नेट सेल्स यहाँ पे अठारह दिसंबर अठारह में थी बाईस दशमलव पाँच तीन यानी कि बाईस करोड़ के आसपास, तो मार्च उन्नीस में हो गई चौबीस करोड़ के आसपास, जो कि eight point eight three six percent की अपसाइड है। वहीं पे आ, नेट प्रॉफिट में भी यहाँ पे देखते हैं तो जहाँ तीन करोड़ के आसपास दिसंबर अठारह में थी, मार्च उन्नीस में हो गई तीन करोड़ से ज़्यादा की, तो यहाँ पे हो गया nine point five eight percent की अपसाइड है। और मार्जिन में भी देखिए यहाँ पे thirteen point seven nine percent की अपसाइड है। तो शानदार रिजल्ट रहे इनके, no doubt, year on year भी और क्वार्टर के भी। कंपनी के अगर हम वर्तमान स्थिति देखते हैं वैल्यूएशन वाइज तो अभी वेरी अट्रैक्टिव पे है, जैसा कि यहाँ पे दिखा रहा है इसका, हाँ पैंसठ रुपये से नीचे वेरी अट्रैक्टिव है। तो अगर पैंसठ से इक्यासी रुपये के आसपास रहेगा तो अट्रैक्टिव में रहेगा। और उसके बाद जिस हिसाब से इनकी प्राइस टू अर्निंग है, जिस प्रकार से कंपनी है और उसका प्राइस है, उस हिसाब से काफ़ी आकर्षक है, लेने लायक है, ऐसा यहाँ पे दिखा इंफॉर्मेशन दी जा रही है। ये एक इंफॉर्मेशन कैलकुलेशन की गई है। और आर ओ सी ये भी एक शानदार है, twenty five point nine zero percent है। और रिटर्न ऑन इक्विटी भी अच्छा लग रहा है, बहुत ही शानदार है, twenty three point five two percent के आसपास है। तो निसंदेह और फाइनेंशियल ट्रेंड में अगर हम चलते हैं तो वेरी पॉजिटिव, अभी इनके फाइनेंशियल ट्रेंड भी बहुत ही वेरी पॉजिटिव हैं। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में यहाँ पे प्रमोटर्स के पास ज़बरदस्त होल्डिंग है फिफ्टी परसेंट के आसपास, और इन थोड़ी सी इंक्रीज भी की हुई है। म्यूचुअल फंड्स ज़ीरो है, एफ I S zero है। और खुदरा ग्राहक देखते हैं तो thirty nine point seven three percent, तो जो रिटेल निवेशक है उन्होंने ज़बरदस्त इसमें होल्डिंग बनाई हुई है, नो डाउट। रिटर्न की बात करते हैं और तो रिटर्न अगर हम देख रहे हैं दस सालों में इसने दिया ढाई सौ परसेंट के आसपास, यानी दो सौ उनसठ परसेंट के आसपास। पाँच सालों में पाँच सौ सैंतीस परसेंट के शानदार रिटर्न है। और चार सालों में फोर्टी थ्री परसेंट, लेकिन तीन सालों में one point seven five percent के नेगेटिव है। दो सालों में अगेन nine point four three percent की पॉजिटिव रिटर्न है। एक साल में यहाँ पे करीब बाईस दशमलव चार आठ परसेंट की रिटर्न है। और एक साल सिक्स मंथ्स के हमने दिखाई दिए पहले आपको।
तो जिन दोस्त ने हमारे पूछा था सब्सक्राइबर फ्रेंड्स से, तो मैं बता दूं कि एक कंपनी देखने में अच्छी लग रही है जिस हिसाब से इनका बिजनेस मॉडल है, और 80 पैसे पर शेयर के हिसाब से इन्होंने अभी अप्रैल में 2019 को डिविडेंड भी दिया था। तो इतनी छोटी कंपनी एक डिविडेंड पेइंग स्टॉक भी है, तो बेहतरीन है। अब इसमें लेने न लेने वाली जहाँ से बात आती है कि इस ऐसी कंपनी में क्या करना चाहिए, फ्रेंड्स ने पूछा था कि इन्फॉर्मेशन दीजिए, बताइए क्या करें। तो दोस्त, ये माइक्रो कैप कंपनी है, इंजीनियरिंग से रिलेटेड है। तो जो छोटी कंपनियां होती हैं, थोड़ा सा जब कहीं बहुत ज़बरदस्त गिरावट आती है तो उन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर्स आता है। इनके रिजल्ट्स अच्छे थे, इस वजह से देखिए इस गिरावट में भी टिका हुआ है और अभी तक के जो फ़िलहाल एक साल के या छः महीने के रिटर्न भी अच्छे हैं। जिनको इसमें इंटरेस्ट हो कि क्या इसमें लेना चाहिए, <clears throat> sorry, तो थोड़े शेयर्स थोड़े शेयर्स और अधिक स्टडी करके, क्योंकि आप ले रहे हैं, अपना पैसा लगा रहे हैं मेहनत का, तो थोड़ा सा रिसर्च बनता है इस कंपनी पे। थोड़े से शेयर्स ले लीजिए, फिर अगर आपको लगता है कि किसी कारणवश गिरावट आई तो और थोड़े से ले लीजिए, और अगर लगता है कि आगे के जो क्वार्टर्स भी अच्छे आ रहे हैं तो बने रहिए लंबे समय के लिए, एक लॉन्ग टर्म पर्पज़ से आप इसमें से थोड़ी-थोड़ी खरीदारी कर सकते हैं। जिनको इस सेक्टर में इंटरेस्ट है वही लोग। बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी मशवरा कर सकते हैं इस बारे में। तो आज मैंने इस स्टॉक के बारे में इन्फॉर्मेशन दी, दोस्तों ज़रूर पसंद आया होगा। बने रहिए हमारे साथ, हम नए वीडियो के साथ जल्द ही आपके पास हाजिर होंगे। Thank you very much for this watching.